तो नमस्कार है दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, प्रणाम और सब कुछ, ठीक है हजरात। आज हम लोग बात करने वाले हैं Ranchi University semester 1 MDC paper के बारे में, ठीक है। तो जितने भी लोगों का semester 1 में एमडीसी में, चाहे आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, यहाँ पे आपको syllabus दिया जा रहा है, ठीक है। इसमें आपका टोटल इतने सारे सब्जेक्ट्स इंक्लूडेड है, इसमें देख लीजिए, एक बार मैं नाम पढ़ता हूँ, ठीक है। पहला है हमारा फाउंडेशन ऑफ कॉग्निटिव साइंस, दूसरा है हमारा performance management and counselling, third number पे है introduction to gender equality, fourth number पे है ई कॉमर्स, ठीक है, फिफ्थ नंबर पे है लाइफ साइंस, ठीक है। देन है हमारा mathematical and computational thinking analysis का पेपर। ये इतने सब्जेक्ट्स हैं semester 1 में, ठीक है। तो आपका जो भी सब्जेक्ट है इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं, सेमेस्टर 2 3 सबका वैसे दिया गया है टोटल, लेकिन semester 1 तक का मैंने यहाँ पे बता दिया और इन सभी के आपको syllabus देखने को मिल जाएंगे। मैं वैसे पूरा 3 तक का syllabus दे दूंगा पूरा, ठीक है। तो जिनको भी चाहिए यहाँ से syllabus आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और हेल्प ले सकते हैं। ये सेमेस्टर 2 यहाँ शुरू हो जाता है ना, तो ये होगा हमारा मैथमेटिकल एंड कंप्यूटेशनल थिंकिंग यहाँ तक। तो बस ये छोटी सी वीडियो थी ताकि जिनके पास syllabus नहीं है वो लोग syllabus देख लें। और आपको पढ़ना क्या है जैसे मैं बता देता हूँ, ठीक है। मैक्सिमम लोगों ने रखा है आपका कंप्यूटेशनल थिंकिंग और जेंडर इक्वलिटी, ठीक है। तो जैसे ये हमारा है इंट्रोडक्शन टू जेंडर इक्वलिटी, तो इसमें आपको पढ़ना क्या क्या है देखिए। सबसे पहले एग्जाम देखिए, आपका जितना भी लोगों का है सबका एग्जाम 75 मार्क्स का होगा। और आप लोग समझ गए हैं कि 1 मार्क्स वाले 5 आएंगे, 5 मार्क्स वाले 2। जब भी 75 मार्क्स हमने बोल दिया तो आप समझ गए हैं कि अरे भाई ये तो <laughs> वही रिपीट हो गया। 15 मार्क्स वाले 6 रहेंगे जिसमें से 4 को बनाना होगा, ठीक है। पास करने के लिए 30 नंबर लाना होगा, टाइमिंग 3 आवर रहेगा। अब पढ़ना क्या है तो सभी सब्जेक्ट्स, सभी के syllabus में आपको दिया होगा यह कोर्स कंटेंट, ठीक है। तो यूनिट जितना भी यूनिट दिया है, यूनिट 1, यूनिट 2, यूनिट 3, यूनिट 4, यही सब यूनिट सब आपको पढ़ना होता है, ठीक है। जिसमें मैं इसे इसमें पहला यूनिट में है अंडरस्टैंडिंग जेंडर इक्वलिटी, यानी कि जो हमारे लिंग भेदभाव या समानता है, ठीक है, इसको समझना। फिर है हमारा यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन एंड वायलेंस, इसमें आपको 9 आवर पढ़ने का था, लेकिन आप लोग 9 घंटा कहाँ पढ़ते हैं ना, <laughs> पढ़े 9 घंटा ये पेपर को। फिर ये हमारा है gender equality and legal provisions, ठीक है, क्या क्या उसमें कानून है, प्रोविजंस है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे टुवर्ड Measuring gender equality and equality, तो ये आपका थ्री आवर का है पूरा का पूरा, मतलब पंद्रह घंटा का कोर्स है। नौ तीन बारह तीन पंद्रह, नहीं यार अठारह से इक्कीस घंटा का कोर्स है, ठीक है। तो इसका मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दूंगा जेंडर इक्वलिटी का, ठीक है, इंट्रोडक्शन टू जेंडर इक्वलिटी। बाकी सभी का आपको खुद से प्रिपेयर करना होगा। और हाँ, जितने भी लोग मैथमेटिकल एंड कंप्यूटेशनल थिंकिंग रखे हैं, इसका मैं syllabus अपलोड कर दिया हूँ, एस के एम यू दुमका वाला देख लीजिएगा, उसी टाइप से कुछ रहेगा। कहाँ गया थोड़ा सा देख लेते हैं। ये हमारा हो गया मैथमेटिकल एंड कंप्यूटेशनल थिंकिंग। इसमें पढ़ना है आपको statistics and probability, introduction to computational thinking, ठीक है, कंप्यूटेशनल थिंकिंग एंड एनालिसिस। अगर आप मैथमेटिकल एंड कंप्यूटेशनल थिंकिंग रखें तो मैक्सिमम चांस है कि आप फेल हो जाएंगे। हाँ यार क्या बोल दिए, आप फेल हो जाएंगे? हाँ आप फेल हो जाइएगा, मैक्सिमम चांस है। क्योंकि यह जो टॉपिक है ना, अगर आप साइंस लिए हैं ट्वेल्थ, और ट्वेल्थ साइंस में भी मैथ लिए हैं पीसीएम, ठीक है, और अच्छे से पढ़ा है और सब कुछ याद है, तो आप इसमें संभव है कि पास हो जाएं, अन्यथा बाबू गोल हो जाइएगा गुरु, ठीक है। तो क्या ही बताएं, मैथमेटिकल एंड कंप्यूटेशनल थिंकिंग के कारण बहुत सारे बच्चों को फेल का सामना करना पड़ा है। इतिहास गवाह है, इसीलिए मैं भी गवाही दे दिया, ठीक है। इतिहास के साथ चलना अच्छा होता है यार। Thank you, bye. जिनको PDF चाहिए, मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में PDF दे रहा हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। एंड जेंडर इक्वलिटी का बना दूंगा, अदर किसी सब्जेक्ट का नहीं बना पाऊँगा क्योंकि टाइमिंग नहीं है और उसमें ज़्यादा कैंडिडेट भी नहीं है, ठीक है। Thank you, bye.